कि हैं सबस्क्राइब करें विडियो आज हम बात करेंगे लेवल 2 यानि के 10 चेप्टर गे बारे में जिसका नाम है कोलिंग सिस्टम कोलिंग सिस्टम होता क्या है देखे कुलिंग सिस्टम का मतलब होता है वैसे तो देखे कुलिंग का मतलब होता है थंडा का है लेकिन यहां पर हम बात करेंगे इंजन का टमप्रेचर है उसको मेंटन करने की यहां पर हमारे कुलिंग सिस्टम का काम है वो हमारे इंजन के टमप्रेचर को मेंटन करके रखन तो उसमें help करता है हमारा cooling system जो कि 70 degrees से नीचे भी नहीं होने देता और 80 degrees से उपर भी नहीं होने देता ठीक है तो अब आई बात करते हैं हमारे cooling system के बारे फिर से मैं आपको रिपीट कर देता हूं कि जो cooling system है वो हमारे engine के temperature को maintain करके रखता है main definition इसकी यही आपने याद रखनी है यह ठंडा नहीं करता सिर्फ engine को क्या है temperature को maintain कर देता है अब इसके बात करते हैं कि cooling system हमें जुरूरत के पड़ी है cooling system के हमें जुरूरत क्यों पड़ी है देखे cooling system क्या है कि जो fuel हमारा engine के अंदर आता है हम burn करते हैं उसे energy लेते हमारा vehicle ज यह सर जाती है सिर्फ 20 % सिर्फ 20 यानि के 100 में से 20 परतिशत हमें और और चलाने के लिए tua से देखे हैं जो हमारा friction system है जो है जो भी घर्षन होते हैं वो खालात इक इसके अलावा स्लेंडर के इस दिवार है वesusक्ति देटी पर्शन ले जाती है और जो हमारी our exhaust gases स्थार अर्जी आइंट था मfour गई आती है और ज second remove basement We are focused हो जाती है वह और अजए हुआ है professor जिसीं ही शुन हमारे कगले को श्रवाना जातित शुन को हैं वह बालत शूने की ऩो जे लिप करते हो जाना और अगर हिस्प्स हमारे की कि इतने प्र दो看ayan में करें हमारे कुलिंग सिस्टेमए 2 परकार के ह ciao पहला था एर कुलिंग दूसरा होता है वाटर कुलिंग अब बात करें कि एर को लिंग करना जैसे कि आपने रिमा देखि देख हैंगां के अधर क्या सब्से करना आपिक ए कि इंजन की एक्स्ट्रा हीट है उनको अपने साथ बहा ले जाएंगी हीट का एक सिंपल सा फंडा है सिंपल सा फोर्मूला है कि हीट हमेशा होट टू कोल्ड वेदर में ट्रांसफर होती ठीक है अगर कोई गर्म चीज तो ठंडी रखेंगे इसके बावजुद भी हमारे इंजन को वह हवा के अडर देगी टेम्ट्रेटर का मैंटन करके रखेगी तो यह था एर कोलिंग सिस्टम जो की टू वेदर्स हैं मेंली उनमें यूज किया जाता है और ओटोज में भी यूज किया जाता है अब हम बात करेंगे वाटर कोलिंग की वाटर कोलिंग क्या है वाटर कोलिंगा मतलब पानी यानि कि पानी से हमारे इंजन की जो एक्स्ट्रा हीट है उसको कम करना तो इसके अंदर जो कॉंपोनेंट्स हैं उसके बात कर लेंगे सबसे पहले हमारा गोलिक सिस्टम का जो हिस्सा है वो है रेडियेटर ठीक है जी फिर है रेडियेटर फैन ठीक है जी उसके बाद है रेडियेटर कैप ठीक है जी उसके बाद है water pump उसके बाद है thermostat उसके बाद है bypass परणाली उसके बाद है freeze plug और उसके बाद है head gasket और उसके बाद है rubber होज या हम क्या सकते है pipeline working क्या होगी कि जैसे देखिए सबसे पहला radiator जो है उस radiator का काम क्या है हम आपको बता है radiator क्या करता है जो engine से पानी गरम होके हमारे पास आया है तो सारा का सारा पानी कहा जाएगा radiator के अंदर जब radiator के ऊपर से नीचे की तरफ पानी जा रहा होगा तो सामने से आ रही हवा जब उ रेडियेटर का काम क्या है हमारे गरम पानी को ठंडा कर देना हवा की सहायता से अब हम बात करेंगे रेडियेटर फैन देखिए जब हमारी गाड़ी चल रही है तो तो सामने से हवा रही है हमें कोई दिक्कत ही नहीं है हमारा गरम पानी हो ठंडा हो जाएगा लेकिन जब हमारी गाड़ी खड़ी, तब सामने से हवा नहीं आती होके गosphर दो होला तो वह सारी हवाखर का दो मेडर्डिकल ओपरेटीड होता है इसके बादे का इदा लंगी जश्ओं रिए क का धेदं कि नो से किया जाते घर थेच्ट की स्वेसेans प्रसकता है में यूस्कों बचिकर घरता हुए उसको लिए हुज़़ आघ सिस्टम गांद कल दोißtहा दो सिवां में पाने की तो हमें मोटर होती पानी तो हम नीचे सी लेके कर के ऊपर क्या करेगा किक जो हमारा जो बार है बारा में रहता है और काफी कम रहता जदा नहीं होता इसके बाद बात करेंगे थर्मोस्टेट जैसे की थर्मोस्टेट है कि हमारे इंजन में कब और कितना पानी जाना चाहिए ये शारा डिसाइड करता है हमारा thermostat and thermostat wall जैसे पानी की टूटी है हमने इसाब से खोल सकते है जदा पानी चीज़ जदा खोल दो कम चीज़ तो कम उसी तरह से क्या है sense करेगा कि हमारे एंजन का तरह तरह बढ़ रहा है तो पूरी लाइन को पूरी ओपन कर देगा अगर तरह कम है करेंगे अंधर कम चाहिए औरKapaz ऑस क्नाली क्या है यह एक लिटेस टेक्नोलोगी है पहले वाली गाड़यों में नहीं होता था अब्सक्only इसे पहले क्या होता था हम घुझ ंसल्फ किस अज़ी नहीं मीरा क्यों के प्सके आदा काम है कुलिंग सिस्टम का काम क्या है इंजन में बार बार पानी को ठंडे पानी को भेजना तो अगर ठंडा इंवार्मेंट है तो हमारे इंजन जल्दी से हीट ले नहीं सकता जल्दी से वर्मप होगा ने तो हमारे इंजन जल्दी स्टार्ट होगा ने इसलिए बाइपास सिस्टम करने की प्रोसेस टार्ट कर दी तो वहां इंजन की ज्वास-पास पानी है वह इंजन से हीट लेके थोड़ा सा गरम होगा लेकिन वह रेडियेटर में नहीं आएगा वह बाइपास ही रहेगा बाइपास का मतलब इंजन से निकलके वापिस इंजन में ही वह पानी जाएगा ग यए पाइप्स वापिस वही पानी इंजन में यूज करते रहते हैं जब तक हमारा इंजन 70-80 डिगरी के तेंप्रेशर के बीच में नहीं पहुंच चाहता है यह बात करें पानी के लिएकर नेकर लेकर लेकर आप घृट एक लेकर आप लेकर बारे में अब रहता है एक प्लास्टिक टैंक बहुता है आपने देखा होगा जिसके अंदर लो लेवल मीडियम और मैक्सिमम लेवल के निशान बने रहते हैं बैखि जो टैंक है जो एकसी टैंक हम बोलते हैं वार्ट रिजर वियर वो क्या है क्या है के उसमें क्या रहता है कि अगर जब गाड़ी के अंदर आधिक के प्रेशर क्यान की विज़ए से तमड़ता है ठीक है तो वहाँ पर अगर कमानटी जादा वह जाती है तो वहां पर टैंक के दरवेज देगा लेकिन अगर जब उसको जुरूर पढ़ेगी तो वह टैंक से वापीस उठाके कुलेंट को उस पानी को रेडियेटर में भी ले आएंगे ये दोनों यूज इसके रहते हैं है अब इसकी प्रोसेस की बात प्रोसेस की बात करेंगे तो सबसे पहले क्या है जब हम गाट सब्सक्राइब तो वैइक MPO सिस्टेम नहीं रहेगे ताकि ज्यादर ज्यादा हम जो तंप्रेटर गुद्द को बढ़ा सके हमारी एंगन का ताकि हमारे न्जन जादी वर्किंञ जैसे वह बरकिन टंपरेटर पर आएगा एटी डिग्री तक आएगा और से उपर जाने कोशिज करेगा तो थर्मोस्टेट क्या है उपन हो जाएगी फिर वह जो वाटर है मारे डीटर से होना स्टार्ट हो जाएगा डीटर का जो इनलेट है इंजन के अंदर उसी के साथ हमार तो हम बात कर लेते हैं सब्सक्राइशन की कि हमने अब तक क्या सिस्ट्म के बारे में देखा इसकी टाइप इस टाइए और यहीं एटका आप से despiteはは तकते हैं क्या है वो कैसे वरकिंग करते हैं फिर अमने कुलिंग सिस्टम की जो वरकिंग है उसके बारे बात किया और मैं बदा दूं कि यह कुलिंग शिस्टम है हुमारा यह रिपीट जलता रहता है जब तो नियुक्त बंदी होगा तब तक यह ऐसे ही वहारा जापनी रिडिटर में जाता रहेगा वापीस आएगा वापीस जाता रहेगा यह प्रोसेस कंटिनुन चलती रहेगी जब तक हमारा इंजन स्टार्ट कंडिशन में रहेगा तो इसी के साथ जो हमारे जाप्टर कंप्रीट होता है थैंक्यू हेवेनेस्ट